सो गाइस आज की वीडियो में लोग बात करने हो आधे फ्री फायर में एपने लेवल जो एउसको कैसे तेजी से इंग्रेश कर सकते है यानिकि दोघना मतलब जैसे आप लोगों का मिनिम्म जैसे दीरे-दीरे लेवल इंगेश होता है उसको मिलत थोड़ा फास्ट कैसे इंग कि आप लोग को तो इस देपने करते हैं कि आप की इस पते हैं. क्योंग कर दीजेगा मैं कि मैंने एक गिल्ट थी उसको लिव कर दिया है तो मैं किसी भी गिल्ड में जाना चाहूंगा और जुस्त आप लोग मुझे कि फ्रेंड के बेजना चाहते हो तो मैं आप लोगों को आईडी यहां पर दिखा दे रहा हूं आईडी और यू आईडी मैं अपनी यहां पर लिख दिऊंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में यहां पर इसकीन पर सो कर दूंगा जो आप लोग मतलब डालके मेरे को फ्रेंट कर सकते हो मैं आप लोग को फ्रेंट कर लूँगा और हम लोग साथ में खेलेंगे आप लोग को लेवल कैसे तेजी से इंक्रीज कर सकते हैं तो सबसे पहले आप लोग को करना क्या है कि आप लोग मतलब की जो खेलते हो गेंपले करते हो आप लोग समझते हो कि टाइमिंग के उपर डिमेंट करते हो जादा टाइम के लोग उतना ही जादा तेजी से लेवल इं आपको करना किया है कि आप लोग हो सोलो वर्जे ष्कार्ड खेलना है यह जूदो को स्कल्वर्ज में क्लासिक मैच नहीं केलना है अभी मेरे को गाईस यह दो-तीन दीन हुए है मेरे लेवल हुआ था 58 या 57 हुआ था 57 हुआ था मैं मतलब सोलो वर्स स्कॉर्ड मैंने 4-5 मैस के लिए और देखा मेरे लेवल बहुत ज़ादा तेज़े से इंकरीज हो रहा था तो मैंने यह बाद नोटिस कि और आप लोगों को टिब्स दूँगा अगर आप लोग उसको अपलाई करते हो तो एक दो बार अगर मारे जाओगे तो यह कोई दिकन नहीं है मगर आप लोग काफी अच्छा सोलो वर्स स्कॉर्ड खेलने ले लोगोगे तो आप लोग मैस देख रहे हैं सोलो वर्स स्कॉर्ड का ही है और मैं आप लोगों कियां पर स्कॉर्ड बंदे की वह दिखा देनो प्रोफाइल मतलब चार सेजन से खेला गया उसका लेवल फिफ्टी एट हो गया क्योंकि इसकी पैसली आली आईडी जो थी वह बैन हो गई थी मतलब रिफेंड पॉलिसी के चलते तो उसने दूसरी आईडी के उपर अगर अगर आप लोगों को भी ऐसे करना तो आप लोगों को फुली स्कूर्ड के ओपर डिबेंड करता है और आप लोगों को सब कुछ कूछ बता दोगा कैसे आप लोग का लेवल तेजी से खेल जाएगा घंप्ले देख लीजए आप लोग मैं थोड़ा बहुत सब्सक्राइब जरू कर देना